आज हमारे साथ बुद्दित के जानकार सुधीर राज सिंग जी है और आज हम उन्हें से जानेंगे कि बहुत धरम में शराद का क्या महत्व है पसुधीर राज सिंग जी बताईए हमें जो शरेशब्द है शरेशब्द पाली का या बुद्ध के समय का सब्द नहीं है शरेशब्द बनता है आधेश है और रैसे और शरेशब्द भी पाली में नहीं है इसलिए शरेवी पाली का सब्द नहीं है पाली में अगर आप साध देखेंगे या कनागत अनागत है या संगी दाना है पिंडदान है पिंडपात है संगदान है तो आपको पता चलेगा कि वसावास यानि कि जो भिकू है वो वर्साकाल में एक साथ रहते हैं एक निवास में करते हैं वो असाड में स्टार्ट होता है और असाड की पूर्ण मासी के बाद जब पूर्ण मासी आती है सावन वाली और फिर भद्ध वाली आती है तो भद्ध पूर्ण मासी के बाद में ये समय स्टार्ट होता है और अस्विन पूर्ण मासी आने वाली है, तो तीन महीने लगबग वस्थावास में पूरे होने वाले हैं, दो महीने के बाद लगबग 61 से लेके और पिर्टर में दिन तक के बीच में यह आता है तो यहां चुंकि बारिष जा चुकी होती है और लोग अपने काम पे जाते हैं तो एक नियम बना कि जो भिक्कू हैं वस्साबास में जो रहते हैं जगे-जगे बहुत बिहारों में उनको भोजन की विश्था कैसे की जाए और उस समय जो व्यक्ति है परिवार है वो अपने जो मातार पिता है उनको अपनी खुशाली के लिए याद करता है और जो उसने काम उनसे सीखा है उनको याद करता है तो नियम ये था कि आपने आपको सुद्ध करने के लिए एक परिवार जिस दिन उसके सबसे ज़्यादा परिवार के किलोज बंदे की डैथ हुई है तो वो दिन एक फिक्स होता है जैसे 81 है या 12 है या पुर्णमासी है या मावस है या अश्टमी है या नम्वी है ऐसे करके उपोसत करता है या उपोसत करता है और उपोसत के लिए महा उपोसत के लिए वो भिक्चों के पास जाता है भिक्चों उसको शील देते हैं सील देने के बाद में वो अपना चाहे तो अपना सर भी मुडाले क्योंकि साधना में सर मुडाना भिक्चों का एक स्रामनेर का एक प्राम परिक का रहे होता है फिर उसके बाद जब वो अपना उपसत पूरा कर लेता है तो वो भिक्चुओं को संग दान यानि संगी दाना या पिंड़ पात कराता है पिंड़ पात का मतलब क्या है पाली के समय में पिंड़ बोलते थे जो सबसे बहतरिन खाना होता था शहद दूद और चावल मिला के क्योंकि मीठे के लिए वहाँ शहद मिलाते थे और दूद होता था और चावल इसको हम पिंड़ बोलते थे और पिंड़ आहर को भी बोलते है पाली में तो पिंड़ दान कराना या पिंड़ पात कराना उस समय का, ये एक नियम बना कि सभी अपने माता पिता को याद करेंगे, उनके अच्छे कामों को याद करेंगे, साधना करेंगे, साध करेंगे, और साध के फिर भोजन दान कराएंगे, भिक्कु दान कराएंगे, और ये परंपरा लगातार चलती रही, इससे जो वसाबास क के लिए भिक कुः खटे होते थे उनके लिए भोजन की उप्रब्ता था किरमस होती रहती थी वन वाइवाई वन वं मैंने पंद दिन तक के लिए और सब लोग अपने याद करते थे और वपासा चलती रहती थी ओर जनजी वन साधर उस समय के ये सारे सब्द हैं ज़र ये प्रिक्रिया होती थी और ये लगबग 15 दिन तक चलती थी तो इस प्रिक्रिया को करने के लिए अधिकतर लोग क्याई वार ऐसी जगें भी जाते थे भारत में जहां सबसे ज़्यादा भिक्कूर संग रहते थे और जहां सबसे ज़्यादा वसावास में भिक्कूर धिनसी लोते थे पढ़ते थे और पढ़ाते थे तो ऐसी जगे भारत में बहुत इंपोर्टेंट थी और लगबग 7 जगे ऐसी थी सबसे पहली जग्य थी जहां बौधी आगत हुई यानि बौधी का आगमन हुआ बौधी आगत जिसको बाद में बौध गया बोला गया बौधी आगत का मतलब है जहां बुद्ध को बौधी प्राप्त हुई उस जगे को कहते है बोधी आई, बोधी आगत. तो बोध गया हो गया. तो बोध गया में जो River है, River के साथ में. क्योंकि वो River क्या है? लगवग मैदान है. और बरसाथ के दूनों में वहाँ पानी खुब आता है. बाकी वो चलती रहती थी क्योंकि वहां धंम में बुद्ध ने वहां गोधिप्राप्त की तो इसलिए पहले स्थान पर उस स्थान पर सबसे ज़्यादा लोग पिंडपात के लिए जाते हैं पिंडपात का मतलब है भोजन देने के लिए आहर देने के लिए भिक्कों के लिए आहरे लिए जो हुआ teachers हैं दूसी जगे इसको कासी या बनारस बोलते हैं कासी या बनारस या बनारसी क्योंकि वहां भगवान ने सबसे पहले सिक्छा दी सिक्छा उप्रपत कराई और पहला संग वहीं बना जिसको साठा बोलते हैं तो उसके लिए वहाँ अधिकतर भिक्रु संग होते हैं और उनके लिए खाने की जादा आप सकता है पड़ती है तो कुछ लोग वहाँ जाके अपना पिंडपाद यानि भूजन देते थे अपने माता पिता की याद में विपस्टा करने के बाद साधना करने के बाद साध करने के बाद तीस नमबर पर आता है इसको बुद्धनाथ बुद्धनाथ वो जगे है जो आप जानते हैं जैसे अत्ताही अतनो नाथो तो अत्ताही अतनो नाथो मतलब आप अपने स्वामी आप हैं आप अपने नाथ आप हैं तो ऐसी जगे बुद्धनाथ हैं बुद्धनाथ को बाद मे बंद्रिनात करके बोला गया, वहां लोग पिंडपात के लिए जाते हैं, क्योंकि वहां भिक्चु बहुत ज़्यादा रहते थे, वो एकांत में विपस्टा करने के लिए, साध्रा करने के लिए, साध के लिए, बहुत अच्छी जगे मानी जाती थी, फिर आता है संगम, इल फिर आता है थने सर, थने सर जो आज का कुरू प्रिदेश की, इसलिए वहां लोग जाते थे, वहां जाके सब ज़्यादा पिंडपात करते थे, यानि सब ज़्यादा आहर का दान करते थे, संगी दान करते थे, फिर आती है छटे नमबर पे मथुरा, यानि महा थेरा जहां बड़े विक्षू रहा करते थे तो वहां भी सब ज़्यादा दान के आफिता पड़ते थी वह नगरी ऐसी तीरी के यहां सबसे ज़्यादा भिकू रहते थे और सबसे ज़्यादा बुजनदान ये संगीदान ऐसे करके वहाँ दिया जाता था नागत यानि अच्छा समय आने वाला होता था तो यह सारा का सारा जो पुसत है यानि जो पिंद्दान है यह इसी पंदर के लिए नहीं है Niva आप साध्ना सिर्प साल में 15 दिन करेंगे क्योंकि जो आट अश्ब्रमी यह तो बारे बारे 24 सूपकि हो जाती है जो सुक्रमा काले पक्ष में काले म密ड़ है कि जब चंद्रमा काला होता चला जाता है उस नो जो आठवा दिन होता है वहां भी उपुशत करते हैं बारे के बारे जो पूर्ण मासी है उन्मों भी उपुशत करते हैं और जो हमारी बारे अमावस्या आती है उन्में भी उपुशत करते हैं और पंद्रे दिन हमारे स्पेसल ये वाले साधना के हैं जो हमारे पिंडपात के जो बात है क्योंकि पिंडपात करते हैं जब आप साधना करेंगे तो आपको अपने बाल कटाने पड़ेंगे और वहां आप सफेद बस्त पहन के और भूजन का दान करेंगे तो परंपरा आज भी बड़ी अच्छी तरह से चली आ रही है और लोग ये तो भूल गए कि ये भ बड़े मन से दान करते हैं मगर साधन नहीं करते हैं जानते नहीं है कि वो दान किष्णिय करेंगे क्योंकि बाद में मानता है बदल गई चीजें बदल गई बुद्ध के समय में ये बिलकुल ऐसी कोई दान की भुजन दान की जो थी क्योंकि बुद्ध ने इसको पैदा कि पिंडपात, पिंडचारिका, पिंडदान और ये सब होता था और आज की डेट में हम इसको साध बोलेंगे, कनागत बोलेंगे, पिंडपात बोलेंगे, पिंडदान बोलेंगे, संगीदान बोलेंगे या सांगीदान बोलेंगे, धन्यवाद.